हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल UP Pathshala पर। मैं दीपक पाल। इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं भाई reasoning का चैप्टर है भाई अनुरूपता और समानता। अनुरूपता और जो समानता है इसे हम कहते हैं भाई एनालॉजी एंड सिमिलैरिटी। ठीक है, आपकी ये यूनिट में दिया हुआ है और मैं आपको आज क्लियर कर देता हूँ कि भाई हमें reasoning पढ़नी है पाँच अंक के लिए। ठीक है, तो हमें reasoning पे पीएचडी नहीं करनी है, जितनी मैं कराऊंगा उतनी कर जाना भाई आपके पाँच में से पाँच अंक या कम से कम चार अंक तो ज़रूर आ जाएंगे। मैं केवल पाँच अंक के हिसाब से आपको reasoning पढ़ाऊंगा, मुझे आपको पीएचडी नहीं करानी है। ठीक है, सिर्फ मैं आपका बेसिक तैयार करूंगा और जब तक आपका सुपर टेट का एग्ज़ाम होगा मैं आपको पूरा सिलेबस कवर कर दूंगा reasoning का। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं। यहाँ पर है भाई एनालॉजी। जो एनालॉजी होता है इसका अर्थ क्या है भाई? जो एनालॉजी है भाई इसका अर्थ होता है समानता से। ठीक है दोस्त, समानता से किस प्रकार होता है? यह प्रश्न एक दूसरे से समानता पर आधारित होते हैं। जो एनालॉजी वर्ड है ना, इसमें जो प्रश्न मिलेंगे एक दूसरे से समानता पर आधारित होंगे। जिस प्रकार से कुछ कॉमन रिलेशनशिप हैं उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। कुछ जैसे आपको दे रखा है देश और राज्य, जो देश और राज्य दे रखे हैं इसमें उदाहरण देखिए, भारत का संबंध है भाई या समानता है नई दिल्ली से। किस प्रकार से समानता है वो देखिए। नई दिल्ली जो है वो भारत की राजधानी है, तो नई दिल्ली की किस प्रकार भारत से समानता हो गई कि नई दिल्ली जो है वह भारत की राजधानी है। ठीक है, कुछ अन्य उदाहरण देख लीजिए। जिस प्रकार यूएसए हो गया दोस्त की यूएसए की किससे है? वाशिंगटन से है। सही है, यूएसए की राजधानी क्या होगा भाई? जो वाशिंगटन है वह यूएसए की राजधानी है। बीजिंग चीन की राजधानी है, पेरिस फ्रांस की राजधानी है और लंदन यूके यूनाइटेड किंगडम की राजधानी है। ठीक है, इनमें क्या है, आपको एनालॉजी एंड सिमिलरिटी करने के लिए आपको ये संबंध या समानता पता होनी चाहिए। दूसरी है कॉमन रिलेशनशिप जो है, दूसरा भी है, देख लेते हैं कैसे कैसे समानता होती है। अब देखिए राज्य है राजधानियाँ, जैसे तमिलनाडु की राजधानी क्या हो गई? चेन्नई हो गई। अपने उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या हो गई? लखनऊ हो गई। सिक्किम की गंगटोक हो गई, असम की दिसपुर हो गई, हिमाचल प्रदेश की क्या हो गई? शिमला हो गई। लेकिन इसकी दो राजधानियाँ होती हैं, ठीक है, ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। सी देख लेते हैं इनमें किस देश और मुद्रा में किस प्रकार समानता होती है। आपको मैं करंट अफेयर पढ़ाता हूँ रेगुलर, वहाँ पर आपको मुद्रा भी देता रहता हूँ। जैसे भारत में की मुद्रा क्या है? रुपया है। बांग्लादेश की टका है, यूएसए की डॉलर है और रूस की क्या है? रूबल है। आपको ये समानता दे देंगे। ठीक है, आपको पहले इन पे फोकस करना, आगे किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो चीज़ भी मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। वीडियो में लगातार बने रहिए।
नेक्स्ट है भाई यंत्र और मापन। यंत्र और मापन के बीच किस प्रकार समानता होती है उस पर देख लेते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों बैरोमीटर, जो दाब होता है वो बैरोमीटर के द्वारा मापा जाता है। भूकंप को सिस्मोग्राफ के द्वारा मापते हैं। चाल को ओडोमीटर के माध्यम से नापा जाता है। ताप को थर्मामीटर के द्वारा मापा जाता है। दोस्तों जो एनालॉजी एंड सिमिलरिटी है, जो चैप्टर है, वाली यूनिट है, इसमें आपको बेसिक जीएस की नॉलेज होनी चाहिए। उस बेस पर आप आसानी से क्वेश्चन कर पाएंगे। आपके आसपास जो एनवायरनमेंट होता है वहाँ पर भी जो जो क्रियाकलाप हो रहे हैं वहाँ से रिलेटेड भी आपसे एनालॉजी एंड सिमिलरिटी पर क्या पूछ लेते हैं, क्वेश्चन पुट अप कर लेते हैं। नेक्स्ट है वही मात्रा एवं इकाई। जो मात्रा एवं इकाई में किस प्रकार का संबंध होता है, आपने पढ़ा होगा कि मीटर जो है लंबाई को मापने की इकाई है, ठीक है। इस प्रकार से किलोग्राम किस प्रकार है, किलोग्राम द्रव्यमान को मापने की इकाई है। जूल हो गया, जूल जो है जूल हम ऊर्जा को मापते हैं। कैंडला से ज्योति की तीव्रता मापी जाती है और वाट के द्वारा शक्ति को मापने की इकाई है और एम्पियर से धारा मापी जाती है, ठीक है दोस्त। कुछ जानवर उनकी गतियों को देख लेते हैं। जैसे उड़ने का कार्य कौन करते हैं, पक्षी करते हैं। तेजी से दौड़ना चूहे का कार्य है, मंद मंद चलना हाथी का कार्य है, ठीक है। ये क्या समानता प्रदर्शित कर रहे हैं, ये एग्जाम्पल है। जब आपको इन एग्जाम्पल से आप निकल जाओगे तो आप इजीली क्वेश्चन कर पाओगे। नेक्स्ट देखते हैं जानवर है उनकी आवाज़ों में भी क्या होती है दोस्तों, एक प्रकार से समानता होती है। शेर का कार्य क्या होता है, दहाड़ना होता है, और गधे का क्या होता है, डैचू डैचू की आवाज़ निकालना होता है। चूहे के क्या होता है, चूचू करना होता है। मेढक थर्राना होता है, ठीक है। नेक्स्ट अभी औजार है उसके कार्य है। जो औजार है उसके कार्य क्या क्या होते हैं, सुई का कार्य क्या होता है तो सिलना होता है, दूरबीन से देखना होता है, फावड़े से खोदना होता है, चिमटा से पकड़ना होता है। ये सब आप अपने घर पे भी ये वाले क्रियाकलाप दोस्त करते हो। नेक्स्ट है अध्ययन है उसके विषय। कुछ अध्ययन आपने पढ़े होंगे, जिस प्रकार से शैवाल का अध्ययन को क्या कहते हैं, इस प्रकार से यही है कि ऑर्निथोलॉजी के माध्यम से क्या होता है, पक्षियों का अध्ययन होता है। फाइकोलॉजी से भी शैवाल का अध्ययन किया जाता है और कार्डियोलॉजी से हृदय के से संबंधित है, ठीक है दोस्तों। आशा करता हूँ कि आपको इतने सारे एग्जाम्पल देख के अनुरूपता और समानता, एनालॉजी एंड सिमिलरिटी के बारे में चीज़ें समझ में आई होंगी। जब तक आपको ये उदाहरण अच्छे से क्लियर नहीं होंगे आप क्वेश्चन नहीं लगा पाएंगे। अब आप क्वेश्चन देखें कि reasoning में इस पहले चैप्टर से क्वेश्चन किस प्रकार से बनते हैं। ये आपका पहला टाइप है, इसमें आगे आगामी टाइप से धीरे धीरे मैं आपको चैप्टर से क्लियर करता रहूँगा, ठीक है। धीरे धीरे पढ़ेंगे, छोटी वीडियो होंगी, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं होंगी, ठीक है। तो दोस्तों आप क्वेश्चन लगा लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन के बारे में तो पता होना चाहिए कि क्वेश्चन बनते कैसे हैं। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। देखिए कि कोयला का से समानता किसकी है, उष्मा की है। इसी प्रकार मोम की समानता किससे होगी। चार ऑप्शन आपके सामने रख दिए हैं, ऊर्जा, मोमबत्ती, प्रकाश या मधुमक्खी। सोचिए, विचार कीजिए।
बता देता हूँ आपको। देखिए दोस्त, जो कोयला को उष्मा उत्पन्न करने के लिए जलाया जाता है, कोयला को क्या करा जाता है भाई? उष्मा उत्पन्न करने के लिए जलाया जाता है। तो उसी प्रकार मोम से क्या होता है? प्रकाश उत्पन्न होता है। तो इसका संबंध किससे है दोस्त? प्रकाश से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भैंगा। भैंगा जो होता है वह आग से संबंधित है। इस प्रकार निचोड़ना किससे संबंधित होगा? जीभ से, कपड़े से, गले से, हाथ से। जरा सोचिए, विचार कीजिए जल्दी। जैसे भाई अंधा जो होता है, बताइए, विचार कीजिए भैया। देखिए भाई, भैंगापन जो होता है वो आग से संबंधित है। उसी प्रकार निचोड़ना क्या है? वह दोस्त हाथ से संबंधित है। निचोड़ना किससे होता है? हाथ से होता है। ठीक है, इस प्रकार से आपको क्वेश्चन करने हैं। अब चाय का संबंध कप से है। ठीक है, जिस प्रकार हम चाय को कप में डालते हैं उसी प्रकार तंबाकू का क्या कार्य है बताइए? पत्तियां है, हुक्का है, जहर है, सिगार है, बताइए। कप में क्या डालते हैं? चाय डालते हैं। तो तंबाकू किस में डाला जाता है दोस्त? सिगार के अंदर डाला जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सिगार हो जाएगा। दोस्त बताइए, समझ में आया कि नहीं? इस प्रकार से क्वेश्चन लगाने आप इजीली करने लगोगे प्रैक्टिस से। अंधा का संबंध देखना से है तो बहरे का संबंध किससे होगा? ये आपसे पूछा गया है, यहाँ क्वेश्चन मार्क आपको दे रखा है भाई, किससे होगा? आवाज़ से, सुनने से, बोलने से, सुनने की क्षमता से। बताइए, इसलिए बता दोगे आप। जैसे भाई अंधा जो है वो देख नहीं सकता, वैसे ही बहरा क्या है, वह सुन नहीं सकता। तो फिफ्थ का क्या होगा? बी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो रेल है, रेल में क्या होता है भाई? यात्री यात्रा करते हैं। हवाई जहाज किससे संबंधित है भाई? हवाई जहाज में क्या होता है? वैमानिक। क्या होता है दोस्त? वैमानिक। बताइए जल्दी। अब देखिए भाई, जैसे ट्रैवल्स जो होते हैं वो ट्रेन, उसे क्या कहते हैं? पैसेंजर कहते हैं, यात्री कहते हैं। इसी प्रकार जो एरोप्लेन में ट्रैवल करता है उसे कहते हैं वैमानिक कहते हैं, एस्ट्रोनेट कहते हैं। क्या कहते हैं? एरोनॉट कहते हैं। चीज़ आई समझ में? अब देखिए भाई, नई दिल्ली किसकी राजधानी है? भारत से संबंधित है। तो पाकिस्तान की क्या है बताइए भाई? पाकिस्तान की क्या है दोस्त? अभी तो आपको बताया है पाकिस्तान की क्या है, पीछे ही पढ़ा है आपको, बताइए पाकिस्तान की क्या है भाई? इस्लामाबाद है। तो पाकिस्तान का संबंध किससे हो जाएगा? इस्लामाबाद से हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, बढ़ाई का काम क्या होता है? आरा चलाना। आरा चलाने का काम कौन करता है? बढ़ाई करता है। तो दर्जी क्या करेगा? दर्जी का संबंध किससे होगा बताइए भाई? नाप से, सिलाई से, कपड़े से, सुई से। दर्जी बताइए, बढ़ाई का, का क्या होता है? आरा चलाता है। चलाने से यहाँ संबंध है, नाप वाप से नहीं हो रहा, चलाने से, काम से हो रहा है। तो दर्जी क्या होता है? सुई के द्वारा अपना हाथ चलाता है ना, तो किससे हो? और किसी चीज में बताइए, कपड़ा सिलाई या नाप में कोई हाथ चलाता है वो?
इस प्रकार से आरा जैसे चलाता है, सुई जैसे डालता है, ये करता है, तो क्या होगा तो सुई से इसका संबंध हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, चिड़िया उड़ना, तो सांप का क्या होता है? खड़खड़ाहट, टहलना, रेंगना या बिल। चिड़िया का कार्य क्या होता है दोस्त? उड़ना होता है, तो सांप का कार्य क्या होगा? रेंगना होगा। सही है, आप क्वेश्चन को देखना, बिल में भी रहता है सांप, लेकिन यह संबंध यहाँ किससे हो रहा है? चिड़िया उड़ रही है, तो सांप का क्या कार्य हो जाएगा? सांप क्या क्या हो रहा है भाई, गतिविधि हो रही है कि नहीं उड़ रही है? तो चिड़िया गतिविधि कर रही है, तो क्या बिल में रहेगा कोई गतिविधि करेगा? जब रेंगेगा जब भी तो गतिविधि करेगा सांप, तो इसका किस संबंध किससे होगा? रेंगने से हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी और अनुरूपता और समानता का थोड़ा सा आइडिया मिला होगा। यहाँ पर मेजर पार्ट है आइडिया लेना चीज़ों का कि चैप्टर में है क्या, ठीक है, उसका बेसिक हमें पता होना चाहिए। क्वेश्चन तो आप इजीली कर लोगे अपने माइंड से बिल्कुल, ठीक है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, काफ़ी मेहनत लगती है। धन्यवाद।